बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। कैसे हैं आप सब? उम्मीद करती हूँ कि आप सब खैरियत से होंगे। आज आप लोगों के लिए लेकर आई हूँ बहुत ही डिलीशियस चिकन की रेसिपी। तो आज हम बना रहे हैं charsi chicken karahi। बहुत ही टेस्टी ये बनती है, बनाना इसको बहुत ही आसान है, कम वक्त में बआसानी से ये बन जाएगी रेसिपी। तो अगर आपके घर में दावत हो, स्पेशल कोई मेहमान आने वाला हो तो इस रेसिपी को ज़रूर ट्राई कीजिएगा। वीडियो अच्छी लगे तो इसका थम्स अप देना मत भूलिएगा। तो चलिए बनाना स्टार्ट कर लेते हैं इस रेसिपी को।
तो charsi karahi बनाने
के लिए जो कि है मेरे स्टाइल में, इसको बनाने के लिए मैंने एक पैन ले लिया है जिसके अंदर मैं कुछ ड्राई रोस्ट कर रही हूँ मसाले। वन टीस्पून मैंने डाल दिया है इसमें साबुत ज़ीरा। इसी के साथ हम डाल देंगे इसमें काली मिर्चें साबुत जो कि जाएगी वन टीस्पून। साथ ही इसके अंदर हम डाल देंगे सूखा धनिया जो कि जाएगा वन टीस्पून। अब तीनों चीज़ों को हल्की आंच पे हम ड्राई रोस्ट कर लेंगे। अब तीनों चीज़ों को हल्की आंच पे हमने रोस्ट करना है, तो बस इसका कलर ख़राब नहीं होना चाहिए। हल्का सा रोस्ट करने के बाद इसको ठंडा करके हावन दस्ते में कूट लेंगे। अब नेक्स्ट स्टेप में खुली कढ़ाई ले लेंगे जिसमें हम तेल डालेंगे तकरीबन आधा कप। आधा कप से थोड़ा सा ज़्यादा मैंने इसमें तेल डाल दिया है। तेल को अच्छे से गर्म करेंगे और इसमें हम डाल देंगे चिकन। चिकन मैंने ले ली है एक किलो और इसको अच्छे से मैंने वॉश कर लेने के बाद क्लीन कर लिया था, पैड ड्राई कर लिया था। ये मैंने सारी चिकन डाल दी है। और चिकन डाल लेने के बाद चिकन को हमने गोल्डन ब्राउन होने तक फ्राई करना है। मीडियम टू हाई फ्लेम रखेंगे। मीडियम टू हाई फ्लेम पे हम इसको इस तरह से लगातार चलाते हुए ना फ्राई करेंगे। अब देखें ये चिकन हमारी पिंक से वाइट हो चुकी है, तो इसमें अब हम नमक शामिल करेंगे। तो हस्ब ज़रूरत नमक शामिल करेंगे हम। टेस्ट के अकॉर्डिंग कम या ज़्यादा कर लीजिएगा। मैंने वन टीस्पून डाला है। इसको डाल लेने के बाद बहुत अच्छी तरीके से हमने चिकन को गोल्डन ब्राउन होने तक फ्राई करना है। तो देखें चिकन में हल्का हल्का सा कलर आ चुका है, गोल्डन ब्राउन सी हो चुकी है। इसमें हम डाल देंगे दो अदद हरी मिर्चें। तो ये छोटी वाली हरी मिर्चें थी, ये मैंने बारीक बारीक काट के शामिल कर दी हैं। लहसुन और अदरक का पेस्ट शामिल करेंगे तकरीबन वन टीस्पून। साथ ही मैं मोटी वाली हरी मिर्चों का पेस्ट डाल रही हूँ वन टीस्पून। इसको डाल लेने के बाद बहुत अच्छे तरीके से भून लेंगे। कढ़ाई को जितना आप अच्छे तरीके से भूनेंगे मीडियम टू हाई फ्लेम पे, उतनी ही टेस्टफुल ये कढ़ाई बनती है। इसको लगातार चलाते हुए हम अच्छी तरीके से फ्राई कर लेंगे। तो देखिए मैंने चिकन को फ्राई कर लिया है। अब इसमें हम डाल देंगे पाँच से छः अदद टमाटर। तो देखिए टमाटरों को मैंने एक के दो कर लिए थे, तो ये दो करके मैं डाल रही हूँ टमाटरों को, जिससे ना काफ़ी ज़्यादा इजी से इसके छिलके उतर जाएंगे। अब टमाटरों को सॉफ्ट हो जाने तक पकाएंगे तो कर दिया है कवर। दस मिनट के बाद चेक करेंगे। अब तकरीबन दस मिनट गुजर चुके हैं। तो देखिए टमाटर हमारे हल्के हल्के से सॉफ्ट हो चुके हैं और टमाटरों का जो छिलका है ना ये आसानी से अब सेपरेट हो जाएगा। तो बेसिकली हमने टमाटरों के जो छिलके हैं ना उसको उतारना है। तो इसको बहुत अच्छी तरीके से कर लेंगे हम मिक्स। और मिक्स कर लेने के बाद अब हम टमाटरों के छिलकों को सेपरेट कर लेंगे। अब ये जो छिलके होते हैं ना ये बहुत ही बुरे लगते हैं मुंह में आते हुए। अब टमाटरों को बहुत अच्छी तरीके से हम भूनेंगे और इसकी हम ना एक पेस्ट ही तैयार कर लेंगे। तो ये देखें इस तरह से कुचल लेंगे। अब देखें टमाटरों को अच्छी तरीके से कुचलने के बाद कुछ इस तरह की शक्ल में आ चुकी है हमारी कढ़ाई। और अब हम डालेंगे इसके अंदर दही। तो ये देखें तेल आपको दिख रहा है कि सेपरेट हो रहा है। अब तेल जैसे ही सेपरेट हो रहा है तो मैं इसकी भुनाई कर रही हूँ। तो दही डाल के इसको हम भुनेंगे। तो टू टेबल स्पून के आसपास इसमें दही शामिल कर देंगे हम। तो दही डालने के बाद इसको हम मीडियम टू हाई फ्लेम पे अच्छी तरीके से भूनेंगे।
अब दही डालने के बाद इसको मिक्स कर लिया है। तो आप लोग मेरी इस रेसिपी को भी कहाँ कहाँ से वॉच कर रहे हैं प्रेस ज़रूर दीजिए कमेंट सेक्शन में। अच्छे तरीके से इसको मिक्स करने के बाद टमाटर को कुचल लेंगे हम। और साथ ही मैं इसमें शामिल करी हूँ चिकन पाउडर, जो कि जाएगा हाफ़ टी स्पून। बाज़ार वाले अजीनोमोटो का इस्तेमाल करते हैं, मैं चिकन पाउडर डाल रही हूँ, ये मैंने शामिल कर दिया है। साथ ही हमने जो ये तैयार किया था ड्राई रोस्ट किया हुआ मसाला, हम दस्ते में कूट के मैंने इस तरह से शामिल किया है। थोड़ा सा मोटा मोटा कूटना है आपने। अब मसाला डालने के बाद इसको बहुत अच्छी तरीके से कर लेंगे हम मिक्स, और तेल के सेपरेट हो जाने तक हम इसको पकाएंगे। अब देखें चिकन हमारी बिल्कुल रेडी है, तेल सेपरेट हो चुका है, भुनाई इसकी अच्छे से हो गई है। तो इसमें बारीक कटा हुआ हरा धनिया डालेंगे डंडियों समेत। साथ ही हम इसमें मोटी वाली हरी मिर्च डालेंगे। तो ये मेरे पास पहाड़ी वाली मिर्ची जिसे स्वीट चिलीज़ कहते हैं, ये मैंने एक अदद काट के शामिल कर दी है। साथ ही मैं इसमें शामिल करी हूँ जूलियन कट की हुई अदरक। अब ये जो हमने मसाला ड्राई रोस्ट किया था ना, थोड़ा सा मैंने उठा लिया था, ये मैं थोड़ा सा डाल रही हूँ, स्प्रिंकल कर दिया है मैंने। इसको हल्का सा मिक्स कर लेंगे और बस हम दो मिनट के लिए इसको भूनेंगे और भूनने के बाद ना चूल्हे की आंच को कर देंगे हम बंद। तो लीजिए हमारी मज़ेदार सी ये चिकन बनके तैयार है। थोड़ी सी मैंने इसके ऊपर और डाल दी हैं ये हरी मिर्चें और थोड़ा सा हरा धनिया। ट्राई कीजिए, बनाइए, इसको एंजॉय कीजिए। मज़ीद रेसिपीज़ जाने के लिए चैनल को कर लीजिएगा subscribe. नेक्स्ट recipe वीडियो तक लिए टेक केयर, अल्लाह हाफिज़।